आपको एक नॉर्मल सब ग्रुप दे रखा है जी का, और आपसे पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर ट्रू है। तो याद रखेंगे कि अगर जी एक cyclic group है तो उसका कोसेंट ग्रुप भी या कोसेंट सब ग्रुप भी एक साइक्लिक होगा। अगर जी साइक्लिक है, और ये भी याद रखेंगे कि cyclic group हमेशा एबेलियन होते हैं, तो जी ओवर एन एक आपका कोसेंट ग्रुप है, ये भी साइक्लिक होगा, और साइक्लिक होगा तो ये अबेलियन होगा, यानी कि आपका ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाता है। अब आप, क्योंकि इसमें से एक ही ट्रू है तो अदर ऑप्शंस को चेक करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर नॉर्मल ग्रुप की जो डेफिनेशन है वो ये कहती है G N G inverse belong करना चाहिए सब ग्रुप को एन को। ये ट्रू होना चाहिए सभी जी के लिए जो कि ग्रुप से आते हैं और एन जो है सब ग्रुप से आता है। जेड अपॉन एन जेड ये आइसोमॉर्फिक होता है जेड एन के। इस कंसेप्ट को अगर हम यूज करते हैं तो ऑप्शन ए आपका डिस्कार्ड हो जाता है, क्योंकि कहा है कि जी एक इनफाइनाइट ग्रुप है। अगर एक इनफाइनाइट ग्रुप है तो हम जेड कंसीडर कर लेते हैं, उसका कोसेंट ग्रुप, यानी कि सबसे पहले कोसेंट ग्रुप के लिए इसका नॉर्मल सब ग्रुप हमें लेना होगा, क्योंकि इसका नॉर्मल सब ग्रुप होता है एन जेड, और जेड ओवर एन जेड ये जो आइसोमॉर्फिक होता है ये जेड एन के होता है और जेड एन आपका फाइनाइट होता है। लेकिन यहाँ पर कहा था कि जो कोसेंट ग्रुप है वो आपका इनफाइनाइट ग्रुप होगा, इसलिए ऑप्शन ए भी आपका फॉल्स है।